फाइनेंस से जुड़ी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए फिनोवेशंस अपडेट्स को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। नमस्कार, आज के मार्केट अपडेट सेशन में आपका स्वागत है। आज शेयर बाजार की शुरुआत बढ़त पर हुई थी। Sensex 125.85 Points यानी 0.32 परसेंट ऊपर 39,211.88 के लेवल पर खुला था। वहीं Nifty 0.27 परसेंट यानी 31.2 Points की बढ़त के साथ 11,566.2 के लेवल पर खुला था। आज हफ्ते के चौथे कारोबारी दिन गुरुवार शुरुआती बढ़त गंवाकर घरेलू बाजार सपाट स्तर पर बंद हुआ। सेंसेक्स 0.24 परसेंट की गिरावट के साथ 95.09 Points नीचे 38,990.94 के लेवल पर बंद हुआ। वहीं Nifty 0.01 परसेंट की मामूली बढ़त के साथ 11,535.75 के लेवल पर बंद हुआ। दिग्गज शेयरों की बात करें तो आज इंफ्राटेल, ग्रासिम, टाइटन, यूपीएल, विप्रो के शेयर्स हरे निशान पर बंद हुए। वहीं ICICI bank, Bharti Airtel, Kotak bank, Axis bank के शेयर्स लाल निशान पर बंद हुए। सेक्टोरल इंडेक्स पर नजर डालें तो आज financial services, bank, metal, private bank, realty, PSU bank, media लाल निशान पर बंद हुए। वहीं आईटी, एफएमसीजी, ऑटो, फार्मा में तेजी दर्ज की गई। टॉप गेनर्स एंड लूजर्स, अगर बात करें Nifty में टॉप गेनर्स की तो Bharti Infratel में 11.45 परसेंट, ग्रासिम में 6.82 परसेंट और टाइटन कंपनी में 5.71 परसेंट की बढ़त रही। अगर बात करें टॉप लूजर्स की तो ICICI Bank में 2.46 परसेंट, भारती एयरटेल में 2.28 परसेंट और हिंडाल्को में 2.14 परसेंट की गिरावट दर्ज हुई। सेंसेक्स टॉप गेनर्स में टाइटन कंपनी में 5.71 परसेंट, Tech Mahindra में 3.35 परसेंट और Nestle में 2.46 परसेंट की बढ़त रही। सेंसेक्स टॉप लूजर्स में ICICI Bank में 2.46 परसेंट, भारती एयरटेल में 2.28 परसेंट और एक्सिस बैंक में 2.14 परसेंट की गिरावट दर्ज हुई। यहाँ पर हमारा मार्केट अपडेट सेशन समाप्त होता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके जरूर बताएं और वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए thank you.